Hello Friends! आज अब लेकर आएं आपके नन्ने मुन्ने बेबी बोईस के लिए Letter N या नव अक्षर से एक तब मौडन और नए नाम इस अभी नाम एक साकरात्मक अर्थ वाले हैं जिससे बड़े होकर बेटा अपने नाम के प्रतित गर मैसूस करेगा पहला नाम है नमन Means Salutation यानि अभिवादन अगला नाम है नुशान Means Horizon यानि शितिच अगला नाम है निले Means A House or Heaven यानि एक खर या स्वर्व अगला नाम है निहाल Means Happy or Successful or Satisfied यानि खुश या सफल या संतोष्ट अगला नाम है नक्षित Means In Control of One's Stars यानि सितारोद्वारा नियंत्रित अगला नाम है नित्विक Means Moon or Lord Shiva यानि चांद या भगवान शिव अगला नाम है निर्मन्यू Means Free of Anger यानि ख्रोज से मुक्त अगला नाम है नवच Means Newborn यानि नवजाद अगला नाम है निहिर Means Wind यानि हवा अगला नाम है निवान Means Boli यानि पवित्र अगला नाम है नील Means Champion or Blue or like a horn यानि विजेता या नीला या एक सीन की तरह अगला नाम है नकुल Means One of the Pandavas और Lord Shiva यानि पांडवों में से एक का नाम या भगवान शिव अगला नाम है निविक Means Confluence of Rivers यानि नदियों का संगम अगला नाम है नाहुल Means Powerful Boy यानि शक्तिशारी लड़का अगला नाम है नैमेश Means Lord Vishnu और Polite यानि बगवान Vishnu या विनम्र अगला नाम है निमेश Means Momentary यानि शनिक अगला नाम है नदिश Means God और Ocean और Hope और God of Water यानि भगवान या महसागर या आशा या पानी के भगवान अगला नाम है नितिन Means New और Owner of the Path of Truth यानि नया या सत्यमार्क का मालिक अगला नाम है नैतिक Means Good in Nature और Religion यानि प्रकती में अच्छा या धर्म अगला नाम है नलिद Means Lotus यानि कमल अगला नाम है निधीश Means Lot of Treasure यानि खजाने के भगवान अगला नाम है नक्ष Means Features और Head यानि विशेशताइन या सिर अगला नाम है निखिल Means Perfect और Complete यानि पूर या पूरा अगला नाम है निधीश Means Follower of the Right Path यानि सही रहा पर चले वाला अगला नाम है निपेंद्र Means King of Kings यानि राजाओं के राजा अगला नाम है नयन Means Eye यानि आँख अगला नाम है नब Means Sky यानि आपाश अगला नाम है नैवैद्र Means Offering to God यानि ने नौ को चड़ाया हुआ प्रसाद अगला नाम है नक्षत्र Means Star और Bird यानि तारा या मोती अगला नाम है निर्वान Means Liberation और Eternal Bliss यानि मुक्ती या मोक्ष अगला नाम है निलाक्ष Means Blue-Eyed और Lord Shiva यानि नीलिया अपाला या भगवान शिव अगला नाम है निरिश Means Free और Without Any Owner यानि मुक्त या किसी भी मालिक के बिना अगला नाम है नवल Means New और Modern यानि नया या आधुनिक अगला नाम है निर्वेद Means Gift by God यानि भगवान द्वारा उपहार अगला नाम है नाविन्य Means New यानि नया अगला नाम है निशार Means Non-Ending और Lord Shiva यानि जिसका कोई अंत नहीं या भगवान शिव अगला नाम है निर्मय Means Pure यानि शुद अगला नाम है निशी Means Night यानि रात अगला नाम है निवित Means Vedic Hymns यानि वैदिक भजन अगला नाम है नियान Means Eye यानि आँख दोस्तों आशा है आपको हमारे सुज़ने में नाम पसंद आई हुए अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो कृपिया हमारे चैने अगला रहा है साथ ही वीडियो को Like and Share जरूर करें अगर आप हमारे बता हुए में से कोई भी नाम अपने बच्चे के लिए चैन करते हैं तो भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं हमें जानके बहुत अच्छा लगेगा